हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज Class-12th के लिए 10 वैसे इम्पोर्टेंट प्रश्न को लेकर के आए हैं जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है और ऐसे क्वेश्चन में आप फंस जाते हैं या वैसे क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। तो दोस्तों, आज के बाद आप ऐसे क्वेश्चन को भी नहीं छोड़ पाइएगा। आइए दोस्तों, स्टार्ट कर, करते हैं हम क्वेश्चन की इस सीरीज को। और क्वेश्चन नंबर 1 है, लोकनायक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जयप्रकाश नारायण। दोस्तों, जयप्रकाश नारायण के द्वारा लिखा गया जो पाठ है उसका नाम है संपूर्ण क्रांति। तो दोस्तों, एग्जाम में ये भी सवाल पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है कि संपूर्ण क्रांति पाठ के लेखक कौन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। आइए नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट है, आधुनिक कविता के सुमेरु किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Jaishankar Prasad. Next है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3, राष्ट्रकवि किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों, रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा लिखा गया एक पाठ है जिसका नाम है अर्धनारीश्वर। तो दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन को भी आप ध्यान में रखिएगा। और लेसन राइटर से तो दोस्तों काफ़ी सवाल एग्जाम में देखने को मिलता है। तो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में से जा कर के दोस्तों आप लेसन और राइटर का भी वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों, वहां से उस वीडियो को देख करके आप लेसन और राइटर का नाम याद कर लीजिए, ताकि एग्जाम में जो भी प्रश्न पूछा जाए उसका आंसर हम दे सकें। तो आइए दोस्तों, नेक्स्ट सवाल पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 है, कवियों की कवि किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
शमशेर बहादुर सिंह। दोस्तों, शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा लिखा गया जो पाठ है उसका नाम है उषा। आइए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट सवाल पे, क्वेश्चन नंबर पाँच। दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच है, तार सप्तक के संपादक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अज्ञेय जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः, कवि शिरोमणि किसे कहा जाता है? तो दोस्तों कवि शिरोमणि के रूप में तुलसीदास को जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, हिंदी के एडिसन किसे कहा जाता है? तो दोस्तों हिंदी के एडिसन के रूप में बालकृष्ण भट्ट को जाना जाता है। और जैसा कि दोस्तों आपको मालूम होगा, बालकृष्ण भट्ट ने बातचीत नामक पाठ को रचना किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, कलम का सिपाही किसे कहा जाता है? तो दोस्तों कलम का सिपाही कहा जाता है मुंशी प्रेमचंद्र को, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ है, कलम के जादूगर के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों कलम का सिपाही पूछे तो आंसर होगा हमारा प्रेमचंद्र, लेकिन अगर पूछ दिया जाए कि कलम के जादूगर के नाम से किन्हें जाना जाता है तो इसका राइट आंसर होगा option number A Ram Vriksh Benipuri. Next है, किसे प्रेम की पीर का कवि कहा गया है? तो दोस्तों प्रेम के पीर के कवि के रूप में दोस्तों जाना जाता है जय सॉरी जायसी जी को। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। Thank you, best of luck.